नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमारे कलव्य और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज एंड टिप्स कोई हात भी न मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से ये नए मिजाज का सहर है जरब फासले से मिला करो तक सेखी बगारे पाकिस्तान ने हालत की पॉल खुलते ही वर्ड बैंक की सरन ले ली है अब इस्थिती ये है कि इमरान खान भीक का कटोरा उठाए वर्ड बैंक के सामने गिड़ गड़ा रहे हैं पाकिस्तान 20 क्रोट डोलर का कर्ज बांग रहा है ताकि इस बिमारी से लड़ने में संसादन खड़े किया जा सके पाकिस्तान की स्वास्तववस्था की हालत खराब है मास्क हो या जाचकीट हर चीज की कमी है हालत यह है कि विश्वास संगठन की नीतिव का पालन भी वैदनाई कर पा रहा है विश्वास संगठन ने सभी देसों से काया कि वे अपने ज़्यादा से ज़्यादा नागरिकों की जाच कराए लेकिन पाक के लिए यह संभव नहीं है उदर वर्ड बैक से मदद की गवार लगाते हुए पाकिस्तान का कैना है कि उनके यहां मुझूद 270 सारवजिन का अस्पताल और लेब इस घातक संकर्मन को रोकने में नाकाफी है गोर तलब है कि यहां इस रोक के 300 से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं सिद्ध में 208, पंजाम में 33, इसलामाबाद में 2, बलुचिस्तान में 23 और खेबर पक्तून खुबा में 19 मामले हैं वहीं पियोके और गिलगिट बार्टिस्तान में अब तक 16 मामले सामने आए हैं बड़ी बात यह कि पाकिस्तान में यह रोग तेजी से पैर पसार रहा है पाकिस्तान सार्क देशों में इस रोग की चपेट में सबसे उपर पहुच गया है या पंजाब सरकार का हाल सबसे बुरा है लेकिन सिद्ध ने अच्छी तयारी की है इम्रान ने यह कहकर पाकिस्तानी जंता की घबराट और अधिक बढ़ा दी है कि उनके पास इस से लड़ने के संसादन नहीं है उन्होंने काया कि चीन से कुछ मदद मिलती है तो हम इस पर कुछ नियंतरन कर सकते हैं मगर जब तक अमीर देशों से पाकिस्तान को मदद नहीं मिलेगी हालात को समालना मुश्किल है विस्व बैंक की स्थान ने प्रतिनी दी मरियम अलताप ने कहा है कि पाकिस्तान ने 20 क्रोड डोलर की वित्तर सायता पर चर्चा की है उदर पाकिस्तान के पास जुलाई 2019 में 8 रप डोलर की क्रेंशी रिजव मौजूद था जो कि उसके कुछ महिनों के आयात के लिए ही काफी था इसके बाद चीन, युई, सौधी अरब और आयमेप से मिले करज से ये रिजव बंडार साड़े 10 अरब डोलर से उपर हो गया था लेकिन इस बिमारी के पाकिस्तान को चपेट में लेने से उसकी अर्थवबस्ता पुरी तरह चर्मरा गई है ऐसे में उसे अगर सिगरी वित्तमद नहीं मिली तो पाकिस्तान पुरी तरह दिवालिया हो जाएगा इसके साथ अनुमती दोस्तों, जै हिंद